filmytalk के एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। सबसे पहली और बड़ी खबर यह है कि hritik roshan की much awaited film War two confirm हो गई है। जी हां, आपको बता दें यश राज फिल्म्स ने War 2 को कंफर्म कर दिया है। आपको बता दें War 2 स्पाई यूनिवर्स की सातवीं फिल्म होने वाली है, जिसे बॉलीवुड के जाने माने डायरेक्टर अयान मुखर्जी डायरेक्ट करने वाले हैं। अयान मुखर्जी ने ही brahmastra जैसी फिल्म को डायरेक्ट किया था और War 2 के मेकर्स ने यह भी कंफर्म किया है कि War 2 की कहानी salman khan की फिल्म tiger 3 की घटनाओं को फॉलो करेगी और वहीं War 2 में हमें hritik roshan लीड रोल में देखने को मिलेंगे। वहीं बात करें स्पाई यूनिवर्स में आने वाली फिल्मों की, तो स्पाई यूनिवर्स की छठवीं फिल्म tiger 3 दिवाली दो हज़ार तेईस में रिलीज होगी और वहीं इसकी सातवीं फिल्म War 2 दो हज़ार चौबीस में रिलीज होगी और स्पाई यूनिवर्स की much awaited film Pathaan versus Tiger Eid दो हज़ार पच्चीस में रिलीज होगी। आप स्पाई यूनिवर्स की कौन सी फिल्म का इंतजार कर रहे हैं, हमें कमेंट में बताएं।
Tiger always ready.
अप्रैल दो हज़ार तेईस स्टार्ट हो गया है और आपको बता दें अप्रैल के महीने में भी कई बड़ी पैन इंडिया फिल्म आने वाली है। तो अगर आपको जानना हो कि कौन कौन सी पैन इंडिया फिल्म आने वाली है तो मैंने इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बनाया है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। आप वहां से जाकर मेरे इस वीडियो को देख सकते हैं।
Now it's time for a wild ride.
जैसा कि हमने अपने पिछले filmytalk में बताया था कि brahmastra का दूसरा और तीसरा पार्ट हमें दो हज़ार छब्बीस के बाद देखने को मिलेगा, तो आज brahmastra फिल्म के डायरेक्टर अयान मुखर्जी ने कंफर्म कर दिया है कि brahmastra का दूसरा पार्ट दिसंबर दो हज़ार छब्बीस में और brahmastra का तीसरा पार्ट दिसंबर दो हज़ार सत्ताईस में रिलीज होगा। और इसी बीच अयान मुखर्जी स्पाई यूनिवर्स की आने वाली फिल्म War 2 को डायरेक्ट करेंगे। वैसे आपको brahmastra का पहला पार्ट कैसा लगा था हमें कमेंट में बताएं। आपने दो हज़ार इक्कीस में आई Tamil sci fi thriller film Maanaadu तो देखी होगी, जिसे वेंकट प्रभु ने डायरेक्ट किया था और वहीं एस टी आर और एस जे सूर्या इस फिल्म के लीड रोल में थे। तो कुछ मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो जल्द ही इसका हिंदी रीमेक आने वाला है। जी हाँ, कुछ मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो maanaadu के हिंदी रीमेक को साउथ के जाने माने डायरेक्टर प्रवीण सटारू डायरेक्ट करने वाले हैं और वहीं इस फिल्म में हमें एस जे सूर्या के कैरेक्टर में मास महाराजा raviteja और सुपरस्टार एस टी आर के कैरेक्टर में varun dhawan देखने को मिलेंगे। आने वाले कुछ दिनों में हमें इस खबर से जुड़ी कई ऑफिशियल अनाउंसमेंट देखने को मिलेंगी। वैसे आपको maanaadu फिल्म कैसी लगी थी हमें कमेंट में बताएं। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो रॉकिंग स्टार yash एक बड़े बजट की पैन इंडिया फिल्म करने वाले हैं, जिसे साउथ के जाने माने डायरेक्टर शंकर डायरेक्ट करेंगे और कहा जा रहा है कि इस बड़े बजट की फिल्म को धर्मा प्रोडक्शन प्रोड्यूस करने वाली है। जैसा कि आपको पता है शंकर अभी इंडियन टू की शूटिंग में बिजी हैं, तो कहा जा रहा है कि इंडियन टू की शूटिंग के बाद शंकर yash की इस फिल्म को डायरेक्ट करने वाले हैं। पर अब तक ये कंफर्म नहीं है कि ये फिल्म yash की उन्नीसवीं फिल्म होने वाली है या ये फिल्म yash की बीसवीं फिल्म होगी। वैसे क्या आप शंकर और yash का कॉम्बिनेशन देखना चाहते हैं या नहीं, हमें कमेंट में बताएं।
Junior N T R की फिल्म N T R thirty से एक अपडेट है। आपको बता दें अपडेट यह है कि N T R thirty के हैदराबाद के शेड्यूल की शूटिंग आठ अप्रैल तक खत्म हो जाएगी और इसके बाद इसके अगले शेड्यूल की शूटिंग गोवा में स्टार्ट होगी। आपको बता दें गोवा में इसके अगले शेड्यूल की शूटिंग अप्रैल के सेकेंड वीक से स्टार्ट होगी। कोरटाला शिवा के डायरेक्शन में बन रही ये फिल्म, जिसमें हमें जूनियर एन टी आर और janhvi kapoor लीड रोल में देखने को मिलेंगे, अप्रैल दो हज़ार चौबीस में सिनेमा घरों में पैन इंडिया रिलीज होगी। बात करें बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की तो nani की फिल्म dasara ने अपने रिलीज के पांचवें दिन में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर तीन करोड़ तीस लाख रुपए का कलेक्शन किया है और इसी के साथ nani की इस फिल्म ने अब तक इंडियन बॉक्स ऑफिस पर उनसठ करोड़ नब्बे लाख रुपए का कलेक्शन कर लिया है। और वहीं बात करें अजय देवगन की फिल्म bholaa की तो bholaa ने अपने रिलीज के पांचवें दिन में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर चार करोड़ पचास लाख रुपए का कलेक्शन कर लिया है और इसी के साथ bholaa ने अब तक इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अड़तालीस करोड़ अठहत्तर लाख रुपए का कलेक्शन कर लिया है। आपने इन दोनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म देख ली है हमें कमेंट में बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।